Congress नेता Rahul Gandhi Modi सरकार को घेरने में आगे रहते हैं, लेकिन वो अपने आरोपों को साबित नहीं कर पाते हैं। एक बार फिर Supreme Court से जो खबर आई है, उससे Rahul Gandhi एक्सपोज हो गए हैं कि कैसे Rahul Gandhi सिर्फ राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए BJP पर आरोप लगा देते हैं। एक बार फिर Supreme Court ने अपने फैसले से Rahul Gandhi को तगड़ा झटका दिया है। खुद CJI डीवाई चंद्रचूड़ भी इस बेंच में शामिल थे। Supreme Court के इस फैसले से दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है। दर्शकों, लोकसभा चुनाव में मिली हार और तीसरी बार भी सत्ता की मलाई न खा पाने का दर्द Rahul Gandhi और विपक्षी नेताओं के मन में साफ दिख रहा है। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि किस तरह से सत्ता में आने के लिए विपक्षी दलों ने राजनीतिक स्वार्थ से प्रेरित राजनीतिक गठजोड़ किया था, जिसे जनता ने सिरे से खारिज कर दिया और जनता ने कह दिया कि उसे अभी भी PM Modi के नेतृत्व और BJP नीति वाली एनडीए की सरकार पर ही भरोसा है। वहीं चुनाव में मिली हार से तिलमिलाए Rahul Gandhi Modi सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इस बार भी वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हुए और Supreme Court ने Rahul Gandhi के हाथ से एक और मुद्दा छीन लिया है। इससे पहले नीट परीक्षा को लेकर भी Rahul Gandhi Modi सरकार पर हमला बोल रहे थे, लेकिन नीट परीक्षा फिर से न कराने के Supreme Court के फैसले के बाद Rahul Gandhi ने इस मुद्दे पर भी बोलना बंद कर दिया और अब एक बार फिर उनकी राजनीति देश के सामने बेनकाब हो गई है। दर्शकों, लोकसभा चुनाव में मिली हार के बाद विपक्षी दल आज भी अपने कुछ मित्रों द्वारा Supreme Court में याचिका लगवाकर लोकतंत्र के सबसे बड़े पर्व मतदान और मीडिया के कार्यक्षमता और आजादी को अपमानित करने की कोशिश कर रहे हैं। विपक्ष जो नीतियों के दिवालेपन से गुजर रहा है, उसे समझ ही नहीं आ रहा है कि कैसे सरकार को परेशान किया जाए, तो अलग-अलग तरह के प्रपंच करके कोर्ट पहुंच रहे हैं, लेकिन कोर्ट भी उन्हें बेइज्जत करके भगा दे रहा है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद Rahul Gandhi समेत तमाम विपक्षी नेताओं ने एग्जिट पोल को लेकर सवाल उठाया था। Rahul Gandhi ने कहा था कि पहली बार हमने देखा है कि चुनाव के दौरान PM Modi, गृह मंत्री Amit Shah और वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने शेयर बाजार पर टिप्पणी की। Rahul ने पूछा था कि PM Modi ने जनता को निवेश करने की सलाह क्यों दी, Amit Shah ने जनता से शेयर खरीदने को क्यों कहा। लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद Rahul और विपक्षी नेताओं ने दावा किया था कि फर्जी एग्जिट पोल के बाद शेयर बाजार में उछाल आया और फिर 4 जून को पूरी मार्केट क्रैश हो गई। Rahul Gandhi ने BJP फर्जी एग्जिट पोल्स और संदिग्ध विदेशी निवेशकों के बीच संबंधों पर भी सवाल उठाए थे। उन्होंने आरोप लगाया था कि इन निवेशकों ने एग्जिट पोल्स की घोषणा से एक दिन पहले भारी निवेश किया और बड़े मुनाफे कमाए, जबकि 5 करोड़ परिवारों को भारी नुकसान हुआ। Rahul Gandhi ने कहा था कि इस मामले की जांच के लिए जेपीसी होनी चाहिए, क्योंकि ये एक क्रिमिनल एक्ट है। वहीं कुछ लोग इसको लेकर Supreme Court भी पहुंच गए थे, लेकिन Supreme Court ने एग्जिट पोल की जांच करवाने की मांग वाली याचिका को राजनीति से प्रेरित बताते हुए खारिज कर दिया है। याचिका में कहा गया था कि मीडिया हाउस और उनसे जुड़ी कंपनियां मतदान के बाद एग्जिट पोल दिखाकर निवेशकों को प्रभावित करती है। ऐसे में लोकसभा के फाइनल चरण के बाद दिखाए गए एग्जिट पोल की जांच करवानी चाहिए। CJI DY Chandrachud, justice JB Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच ने कहा कि ये याचिका राजनीति से प्रेरित है। बेंच ने कहा कि सरकार बन चुकी है, ऐसे में अब लोकसभा चुनाव पर बहस बंद होनी चाहिए और प्रशासन पर ध्यान देना चाहिए। चुनाव आयोग इस मामले को हैंडल करेगा, हम चुनाव आयोग को नहीं संचालित करेंगे, इसलिए याचिका खारिज की जाती है। इस याचिका में कहा गया था कि चुनाव के बाद एग्जिट पोल से निवेशक प्रभावित हुए और फिर परिणाम आने के बाद Share Market धराशायी हो गया और उन्हें 31 लाख करोड़ का नुकसान उठाना पड़ा। याचिका में कहा गया था कि मतदान के बाद मीडिया हाउसों ने बहस शुरू कर दी और निवेशकों को Share Market में पैसा लगाने के लिए प्रेरित कर दिया। इससे Share Market अप्रत्याशित रूप से उछला। इसके बाद जब परिणाम आए तो Share Market तेजी से गिर गया। आम निवेशकों के 31 लाख करोड़ रुपए डूब गए। ये याचिका एडवोकेट बीएल जैन ने फाइल की थी। इस याचिका में कहा गया था कि 31 लाख करोड़ के नुकसान से भारत ही नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था भी प्रभावित हुई। पूर्वाग्रह से ग्रसित डिबेट या फिर न्यूज प्रसारित करने से निवेशक प्रभावित होते हैं। इस याचिका में कहा गया था कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कमर्शियल इंडस्ट्री की तरह काम करते हैं। दर्शकों समझने की जरूरत है कि कैसे भी करके इन्हें एक तो प्रेस को दबाना है और देश में एक किस्म का आर्थिक अराजकता वाला माहौल बनाना है। तो वहीं Supreme Court के इस फैसले से विपक्ष और Rahul Gandhi को भी बड़ा झटका लगा है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।